सत श्री अकाल, how are you all? This is Rupinder and welcome to my channel life skill with Rupinder. अगर आपको बहुत ज़्यादा Anemia की प्रॉब्लम है या फिर आपको Inflammation होता है, मतलब स्वेलिंग कहीं पे भी बॉडी में है जिसके कारण दर्द है, आपको हार्ट की प्रॉब्लम है या फिर ब्रेन की कोई भी प्रॉब्लम है, आज के वीडियो में मैं आपको एक, एक ऐसी चीज़ बताऊंगी जिसके खाने से आपकी सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएगी। हम बात कर रहे हैं चुकंदर की, जिसको हम beetroot भी बोलते हैं। It is really good for our health. इसमें बहुत कम कैलोरीज होती है, मतलब अगर 100 ग्राम चुकंदर लेते हैं तो उसमें करीबन 40 से 43 के करीब कैलोरीज होती है। शुगर उसमें नहीं होता है, अच्छा प्रोटीन होता है, फैट भी बहुत कम है और फाइबर बहुत अच्छी क्वांटिटी में होता है। तो it is really good for your health. It is rich in iron, calcium, magnesium, potassium, phosphorus, vitamin C, इन सब चीज़ों में रिच है। अगर आप चुकंदर को रोज़ अपनी डाइट में इंक्लूड करते हैं तो इसके आपके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिल सकते हैं। सबसे पहले तो चुकंदर को आप कैसे खाएं, आप सलाद बना के खाएं या कोई सब्जी बनाते हैं उसमें डाल लें या उसका जूस पी लें, जो भी फॉर्म आपको इजी लगती है आप अपनी इसको डाइट में इंक्लूड करें। सबसे पहले इसको खाने से क्या होगा ना, आपका अगर आयरन डेफिशिएंसी है, आपको Anemia की प्रॉब्लम है, वो ठीक होगी। दूसरा, it is rich in magnesium and potassium, तो ये हमारे कोलेस्ट्रॉल को रिड्यूस करने का काम करता है, ट्राइग्लिसराइड्स को रिड्यूस करता है, जिसकी वजह से हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। साथ ही साथ जो चुकंदर होता है ना, इसमें नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज़ होता है, वो आपके ब्रेन और हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत ही बेहतरीन है। विटामिन सी में रिच है तो आपके स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। साथ ही साथ इसमें ना बीटेन प्रेजेंट होता है, जो कि, जो इसमें कलर है ना उसको इन्हांस करता है, तो इसको कई जगह कलरिंग के लिए भी यूज़ किया जाता है। ये कैंसर होने के चांसेस को कम करता है, Inflammation को रिड्यूस करता है। शुगर इसमें बिल्कुल नहीं होती। इसमें मीठा जो स्वाद आता है ना, कई लोग सोचते हैं इसमें शुगर है, पर इसमें बिल्कुल शुगर नहीं होती, तो ये ग्लूकोज को रिड्यूस करने का भी काम करता है। मतलब ये जिन लोग को diabetes है वो भी इजीली से ले सकते हैं। साथ ही साथ Inflammation से आपको बचाता है, वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा है, हाई इन फाइबर है। अगर आप वेट रिड्यूस करना चाहते हैं तो अपनी डाइट में beetroot को ज़रूर इंक्लूड कीजिए। इसको इंक्लूड करेंगे तो आपका वेट बहुत जल्दी अच्छे से रिड्यूस होगा, आपका पेट भी फुल फील करेगा और वेट भी मैनेज होगा ईजीली। इसको स्मूदीज़ बना के आप ले सकते हैं और साथ ही साथ कैलोरीज भी इसमें बहुत कम होती है। अच्छा, ये ना बीपी को भी रिड्यूस करने का काम करता है, तो आपकी हार्ट की हेल्थ के लिए ओवरऑल अच्छा है, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल रिड्यूस करा इसने, ट्राइग्लिसराइड रिड्यूस किया, बीपी को मैनेज किया, तो आपका ओवरऑल हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है।
ब्रेन के लिए भी बहुत अच्छा है, ब्रेन की हेल्थ के लिए। अच्छा, अगर आपको ग्लूकोज है आप तब भी ले सक मतलब diabetes है तब भी आप ले सकते हैं, वेट लॉस करना चाहते हैं तब भी ले सकते हैं, Anemia है तब भी ले सकते हैं। तो इसके इतने सारे हेल्थ बेनिफिट होने के कारण इसको ज़रूर अपने डाइट में इंक्लूड करें। आप एक दिन में लगभग 100 ग्राम के करीब beetroot इजीली खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, चाहे बॉईल करके, चाहे सलाद में, चाहे कोई सब्जी में डाल करके, जैसे भी आपको अच्छा लगता है। I hope you like my videos. For more video do like and subscribe. Thank you for watching.